Love infinite channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज बहुत खुशी वाली बात तो नहीं, लेकिन कुछ अजीब सी वीडियो है जो कोई नहीं बनाता है, लेकिन मैंने सोचा कि आप लोगों की क्वेरीज इस तरह से आती हैं व्हाट्सएप पे पर्सनली, तो फिर मैं सोचती हूँ कि एक वीडियो इस पर बना ही दूँ। टॉपिक है कि unfortunate signs of twin flames permanent separation. जी हाँ, क्या परमानेंट सेपरेशन हो सकता है? क्योंकि अभी तक आपने सुना हाँ सेपरेशन होता है, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन चार बार भी हो सकता है। और जब वो बहुत ही आ, कड़वा सेपरेशन का पीरियड चलता है, जो लास्ट वाला होता है, उसके बाद जस्ट रीयूनियन ही होता है। लेकिन क्या ऐसा हो सकता है कि सेपरेशन पीरियड हमेशा के लिए हो जाए और फिर अगले जन्म में फिर मिलना हो, फिर से वही यूनियन एंड then सारे स्टेजेस? जी हाँ, तो आज मैं यही लेकर आई हूँ कि सेपरेशन फेज जो है वो नॉर्मल एंड हर twin flame relationship में होता ही होता है। It is normal and every twin flame relationship goes through it. Most of the time twins वापस तो आते हैं और परमानेंट यूनियन में भी आ जाते हैं, but there are also cases when the separation phase never ends. जी हाँ, ऐसा भी होता है। देखिए साइन मैं बताऊंगी, लेकिन पहले एक कुछ जैसे ये बता देती हूँ कि कुछ इस तरह के रिलेशनशिप हो जाते हैं ना, जैसे बहुत ही क्लोज रिलेशनशिप में आ गए, देवर भाभी का हो गया, किसी और चीज़ का हो गया, बहुत ही क्लोज फ्रेंड के हो गए, कॉमन फ्रेंड हो गए, हस्बैंड वाइफ एंड एक फ्रेंड हो गया। तो ऐसे में रिलेशनशिप दो लोगों का ख़राब ना हो तो इसलिए एक को सेक्रीफाइस करना पड़ता है, तो एक पीछे हो जाता है। वो डीएफ एनर्जी भी हो सकती है, डीएम एनर्जी भी हो सकती है। यानी कि Twin Flame में कोई एक पार्टनर बिल्कुल बैक हो जाता है और कभी ना मिलने की कसम खा लेते हैं और बिल्कुल ही दूर चले जाते हैं, सब कुछ चेंज कर लेते हैं अपना सब कुछ, मतलब उनके कनेक्शन से दूर हो जाते हैं, ऐसा भी होता है। और और भी कज़न वाला भी रिलेशनशिप आ जाता है समटाइम, बहुत ही क्लोज रिलेशनशिप आ जाता है, तो फिर ऐसे में एक जो पार्टनर है वो बिल्कुल ही पीछे कदम हटा लेते हैं, तो भी एक सेपरेशन हो जाता है। ये तो हुआ मतलब थ्री डी लेवल की बात ना। अब साइंस क्या है परमानेंट यूनियन और सॉरी परमानेंट सेपरेशन के, वो ये है कि पहली बात यह है कि आप कंप्लीटली Twin Flame को फील नहीं कर रहे हैं अगर, कि अरे मुझे तो Twin Flame के बारे में कोई फीलिंग ही नहीं हो रही, मूड स्विंग्स हो रहे हैं, full moon and new moon अब कुछ भी सोचने को मजबूर नहीं करते हैं, कुछ असर ही नहीं हो रहा। It means आपके काउंटर पार्ट ने आपको बिल्कुल ही पूरी तरीके से शट डाउन कर दिया है। कुछ ना कुछ फीलिंग्स है, हलचल मची हुई है, रोना धोना भी चल रहा है और समटाइम कंप्लीट फीलिंग भी आ रही है, फिर तो ठीक है। लेकिन ना तो कंप्लीट फीलिंग आ रही है, ना जॉय एक्सटेसी में आ रहे हैं, ना ही बहुत ज़्यादा सैडनेस में है।
वो कुछ फील ही नहीं हो रहा, कब आया फुल मून, कब गया न्यू मून, पता ही नहीं चल रहा। तो फिर समझ लीजिए कि आपके ही ट्विन फ्लेम पार्टनर ने आपको पूरी तरह से बॉयकॉट कर दिया, बाय बाय कर दिया। दूसरा साइन है कि अब आपको उनके सपने भी नहीं आ रहे। Maybe your twin flame has moved on and out of your life for good. मतलब वही जो मैंने अभी सिचुएशन बताई कि ऐसा भी करीबी रिश्ता भी हो सकता है कि हमारे रिलेशनशिप बने रहें या और भी ज़्यादा ना बिगड़ें, या आपके रिलेशनशिप आपके spouse से, आपके बच्चों से, या इन लॉज से, या पेरेंट्स से, या फ्रेंड्स से, जो भी आप दोनों के बीच में आ रहे हैं उनसे ख़राब ना हो, इस वजह से आपकी अच्छाई के लिए वो मूव डाउन हो गए, ये भी होता है। तो भी ये separation हमेशा के लिए हो जाता है। तीसरा साइन है कि you choose the wrong path. अगर आपने गलत रास्ता चुन लिया है, अगर आप अपने ट्रू कॉलिंग इनर इंस्टिंक्ट को बिल्कुल भी नहीं सुन पा रहे हैं, ड्रग्स में लिप्त हो गए हैं, मल्टी सेक्सुअल रिलेशनशिप में एंगेज हो गए हैं, तो it can be difficult for your twin to follow you. आपको फॉलो वो नहीं कर पाएँगे, उनको भी सिंक्रोनिसिटीज होनी बंद हो जाएँगी, आपको तो डेफिनेटली होगी होगी। तभी मैं और एक वीडियो में कहती हूँ डिवाइन फेमिनाइंस के लिए, जो कि अक्सर कमेंट बॉक्स में ये कहती हैं छोड़ो छोड़ो ट्विन फ्लेम को, बहुत ही ख़राब रिलेशनशिप है, बहुत ही वियर्ड रिलेशनशिप है, बहुत रुलाता है, Soulmate को पकड़ लो, उससे शादी कर लो। इतना ही ईजी होता तो सारे ऐसे कर लेते, फिर रोते क्यों लोग सालों साल। Soulmate से भी अगर एक ट्विन फ्लेम शादी कर लेता है तो भी वो परेशान ही रहता है, क्योंकि उसकी सोल अर्ज करती रहती है, सोल मैग्नेटिक पुल करती ही रहती है। समटाइम Soulmate से शादी हो रखी है आपको कई साल हो गए, बहुत ही अच्छा लग रहा है, अचानक से ट्विन फ्लेम आते हैं, तब आपको समझ में आएगी कि हाँ ऐसा भी होता है। मैग्नेटिक पुल हमेशा रहता है। आप सोचते हैं कि सब कुछ तो घर परिवार जॉब बिजनेस सब कुछ तो इतना अच्छा है, ये ट्विन क्यों बीच में आ गए लाइफ को हेल करने के लिए? तो वो हेल वाली बात तब फिर लगने लगती है। होता हेल नहीं है, लेकिन फीलिंग ऐसे आने लगती है कि सब मटीरियलिस्टिकली सब अच्छा तो चल रहा था थ्री डी में, ये वाली बात। तो आपने अगर रास्ता गलत चुन लिया, जैसे कई बार डिवाइन फेमिनाइंस क्या कहती हैं कि मैडम कहीं और कर लें, किसी और से एंगेज हो जाए, शादी कर लें, लिव इन में रह लें, किसी और से साथ चले जाएं, हम बहुत अकेला फील कर रहे हैं, लोनलीनेस हो रही है। लोनलीनेस हो रही है तो ज़रूरी थोड़ी है किसी का बॉडी टच चाहिए, इससे ऊपर उठने की ज़रूरत है। ट्विन फ्लेम जर्नी कहती है इस सेक्सुअल एनर्जी को ओजस शक्ति जिसे कहते हैं, इस ओजस शक्ति को बढ़ाइए। इसी रूट चक्र जो कि रूट है, हर तरह के प्रॉब्लम की कॉज है, रूट है, है ना, उसी को ही आप पकड़ नहीं रहे हैं तो फिर तो मुश्किल है। बहुत सी डिवाइन फेमिनिन्स ये कहती है नहीं हम यंग हैं, हम ब्यूटीफुल हैं, हम अपने ट्विन से भी ज़्यादा अच्छे हैं, उसने हमें छोड़ दिया तो क्या हम, हमारे लिए क्या कमी है, हम तो जा रहे हैं इसके साथ उसके साथ। मल्टीपल रिलेशनशिप में खुद एंगेज हो जाती हैं, फिर कहती हैं वो भी तो हुआ, हम भी होंगे। ये टिट फॉर टैट वाली बात थोड़ी है।
सामने वाला भी है मल्टीपल रिलेशनशिप में, आप भी हो गए, फ़र्क क्या हुआ फिर? फ़र्क क्या हुआ ये पूछिए आप अपने आप से, है ना? तो इस वजह से भी हमेशा के लिए सेपरेशन हो जाता है। आप माने या ना माने, करके देख लीजिए, हमेशा के लिए सेपरेशन हो जाएगा। फिर आप कहेंगे कि ये क्या बकवास है, मेरे पास ऐसी ही ट्विन फ्लेम्स हैं दो चार जो बिल्कुल ही नहीं समझने को राज़ी हैं। वो कह रहे हैं वो भी तो कर रहा है, हम भी करेंगे, तो ठीक है कर लीजिए, करके रिजल्ट देख लीजिए। <laughs> ये बात है। चौथी बात, पांचवी बात ये बताऊंगी कि आपने या तो आपने रास्ता गलत नहीं चुना, ठीक है, आप ऐसे नहीं हैं, आप हमेशा अपने आगे ही बढ़ रहे हैं, आप उन्नति पर हैं, स्पिरिचुअल जर्नी पर बड़े अच्छे से आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन they choose the wrong path. आपके डिवाइन मस्कुलाइन, चाहे वो फीमेल है या मेल है, उन्होंने गलत रास्ता चुन लिया, वही मल्टीपल सेक्सुअल रिलेशनशिप्स, ड्रग्स और क्या बोलते हैं आप लोग, माल फूकना एंड समथिंग, वो कुछ ज़्यादा ही हो जाता है। क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में एंगेज हो जाना, और मे बी ही और she is facing difficulties in life, family front की लाइफ भी डिस्टर्ब करती है, जैसे बड़ा भाई ऐसा हो गया, छोटी बहन ऐसी हो गई, मम्मी पापा नार्सिसिस्ट हो गए, मतलब इतने ज़्यादा नार्सिसिस्ट और Karmic लोगों से वो आपका ट्विन इतना घिरा हुआ है, इतना घिरा हुआ है, या spouse ही हो गया उसका आपके ट्विन का, है ना, वो ही इतना Karmic और नार्सिसिस्ट है, तो अब वो निकले कैसे, अलग कैसे हो थ्री डी में। अब वही है ना, शादी तो हो जाती है, डिवोर्स लेने में सालों साल लग जाते हैं। शादी तो आप मंदिर में भी कर सकते हैं, भाग के भी कर सकते हैं, लेकिन डिवोर्स लेने में सरकार कहती है लगे रहो अब लाइन में, तो ये वाली चीज़ हो जाती है। तो फिर आप थ्री डी लेवल पर डिवोर्स भी नहीं ले पाते हैं, फिर एक भी नहीं हो पाते हैं, तो हर उनको भी टेंशन रहती है, आपको भी टेंशन रहती है। तो इस फेज़ में परमानेंट सेपरेशन भी हो सकता है, हो सकता है कह रही हूँ मैं, ये नहीं कह रही कि हो ही जाएगा। ऐसी सिचुएशन भी है बहुत सी डिवाइन फेमिनाइंस की, तो ये नहीं कह रही कि मैं हमेशा के लिए हो जाएगा, मैं ये कह रही हूँ कि ऐसा हो सकता है, लेकिन अपने ऊपर आप ध्यान देते रहिए, तभी तो ये journey self solo spiritual journey है। इस चीज़ को अगर आप समझ गए तो फिर वारे न्यारे, नहीं समझे तो फिर सब कुछ। अब नंबर सिक्स पॉइंट है कि your twin flame doesn't believe in twin flames. अरे भाई मैं नहीं मानता ये twin flame होता है, क्या बेकार की बातों में, तुम तो पागल हो ही रही हो या हो रहे हो, मुझे भी कर रहे हो, ये बकवास बातें मत करो, है ना। फिर वो जितना आप उनको समझाने जाएंगे, आप क्या करते हैं डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी, चाहे वो मेल है या फीमेल है, लगातार twin flame की वीडियोस ऑडियोज दे देंगे, या Confirmation कराया उसका ही ऑडियो पकड़ा देंगे, देखो देखो हम तो twin flame है। तो जो सुन ही नहीं रहा, जो रिसेप्टिव मोड में ही नहीं है, उसको समझा के क्या, जिसका पेट भरा ही हुआ है उसको आप खिला रहे हैं, आप ये वाली बात कर रहे हैं, तो वो कहेगा, वो तो उल्टी ही करेगा ना कि ये क्या है, क्या ज़बरदस्ती है, तो फिर वो भागेगा ही ना। तो इसीलिए वो भागते हैं। फिर आप कहते हैं हमने तो उसको सब कुछ समझा दिया, बता दिया, और समझने को तैयार नहीं है। नहीं समझेंगे भाई, ज़बरदस्ती किसी को आप नहीं समझा सकते कुछ भी, चाहे वो छोटा बच्चा हो, उसको, उसको ज़बरदस्ती कहो ए बी सी डी आज ही के आज तुझे याद करनी है, वो नहीं करेगा।
जिस जो रिसेप्टिव मोड में नहीं, मूड में ही नहीं है बच्चा पढ़ने के लिए, तो वो कैसे पढ़ेगा? वही वही सारी बात है। एक छोटे चीज़ से समझिए, छोटे बच्चे से समझिए, इस Twin Flame Journey को ना समझ में आ जाएगी। Human tendency, human behaviour, normal human behaviour क्या है, वो सारी बातें। सातवां पॉइंट ये है कि छठे को ही कंप्लीट करती हूँ। पहली बात कि अगर वो बिलीव ही नहीं करते तो पूरे लाइफ टाइम भी आपको अपनी मिरर सोल को अवेकन करने में लग सकता है, इसी वजह से कि ये समझ ही नहीं रहे, समझ ही नहीं रहे। आपने Twin Flame Journey में किसी को समझाना नहीं है, आपने अपने आप को सुधारना है, क्लियर करना है, नेगेटिविटीज़ को हटाना है, पितृदोष हटाने हैं, डीएनए क्लेंस करना है, अपने सौ तरह के काम तो आपके अपने ही हैं, वो काम कीजिए पहले, दूसरे को तो बाद में समझाएँगे। <laughs> ठीक है ना। सेवेंथ पॉइंट है परमानेंट सेपरेशन का, कि आपकी वाइब्रेशन बिल्कुल ही लो है। Your vibration is low. Low energy में आप हाफ हार्टेडली या डाउट में मैनिफेस्ट करते हैं। मैनिफेस्टेशन मैं कर रही हूँ, पता नहीं होगा कि नहीं होगा, चलो करके देख लेते हैं। ऐसी एनर्जी से अगर आप मैनिफेस्ट करेंगे क्या मिलेगा? कुछ भी नहीं मिलेगा। तो ये भी परमानेंट सेपरेशन का कारक हो सकता है, क्योंकि आप खुद से ही ट्रू कनेक्शन में नहीं है, खुद से ही ट्रूली कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे हैं, आप अपने आप से ही रीयूनाइटेड नहीं है, मैनिफेस्टेशन क्या होगा? तभी कई लोग कहते हैं मैडम हमने तो आठ आठ डायरियाँ भर ली मैनिफेस्टेशन की, अफर्मेशन की, एक भी फुलफिल नहीं हुआ। उसका रीज़न ही यही है, माइंड को कंट्रोल कर लीजिए अपने, सब कुछ ठीक हो जाएगा। अपनी आदतें सुधार लीजिए डे टू डे लाइफ की, सब सुधर जाएगा। चेंज तो करके देखिए। अच्छा, अब Twin Flame यानी आप सही गाइडेंस नहीं ले पा रहे हैं कि आपकी अपनी एनर्जी एंड वाइब्रेशन को कैसे हायर करें, तो परमानेंट सेपरेशन हो ही जाएगा, ऐसी बात है। आपको भी इसी तरह के सिम्टम्स लग रहे हैं और डर भी लग रहा है तो आप कंसल्टेशन बुक करवा सकते हैं इस नंबर पर। टैरो रीडिंग लेना चाहते हैं, उनकी क्या एनर्जीज हैं वो जानना चाहते हैं तो टैरो रीडिंग ले लीजिए। ASTROLOGY से कुछ कंफर्म कराना चाहते हैं या कुछ भी Twin Flame Journey से रिलेटेड जानना चाहते हैं तो उसमें आ जाएगा ASTROLOGY में भी। या कुछ भी नहीं जानना चाहते हैं लेकिन ASTROLOGY से अपने बारे में जानना चाहते हैं, मेरी शादी कब होगी, वुड बी spouse कैसा होगा, आगे मेरा नियर फ्यूचर कैसा है, मेरी जॉब, बिजनेस, फॉरेन settlement, ये सब के बारे में जानना चाहते हैं तो ASTROLOGY से आप जान सकते हैं। इस नंबर पर कांटेक्ट कीजिए, टेक्स्ट मैसेज कीजिएगा, डायरेक्ट कॉल मत कीजिएगा, please please please. Twin flame एक साथ ही ग्रो करते हैं, ये बात है। एट्थ पॉइंट बताती हूँ कि you feel a sense of deep loss. अगर आप डीप लॉस की फीलिंग आपके अंदर आ रही है तो फिर ये हो सकता है। ये प्रोफाउंड सैडनेस की फीलिंग है जो पेनफुल है। एक्सट्रीम लोनलीनेस से ये फीलिंग आती है। कई बार आप ऐसी कंट्री में रहते हैं जहाँ के दूर दूर तक कोई बंदा नहीं दिखाई देता, गाड़ी लेकर ही जाना पड़ता है तब जाके कहीं पर कोई दिखाई देगा। इंडिया की तरह नहीं कि सब जगह सब हर कोई सिर ही सिर दिख रहे हैं। तो कई बार आप ऐसी कंट्री में होते हैं और ऐसा काम होता है आपका कि जिसमें कि आप बहुत सारी गैदरिंग में भी नहीं है। वैसे भी ट्वेंटी ट्वेंटी के बाद से वर्क फ्रॉम होम चल रहा है तो लोनलीनेस सेपरेशन टाइप का फीलिंग आती ही है। तो अगर इस तरह की लोनलीनेस फील हो रही है, बिल्कुल ही लॉस फील हो रहा है, पेनफुल फील हो रहा है, कोई तो चाहिए बात करने वाला, ऐसा लग रहा है, और ऐसा भी लग रहा है कि I am not enough, I am not worthy, negative feelings लगातार एक के बाद एक के बाद एक आती चली जा रही हैं, तो भी ये परमानेंट सेपरेशन हो सकता है। क्योंकि ट्विन फ्लेम एक साथ ही ग्रो करते हैं और असेंड होते हैं और सेपरेट भी होते हैं। यानी अपना सोल मिशन अकेले भी आप स्टार्ट कर सकते हैं। असेंड होना मतलब सोल ग्रोथ होना। So give them time and space. Spiritual growth की असेंडिंग पीरियड है तो इसे रोकिए मत। नाइन्थ पॉइंट यही लूँगी कि ट्विन के साथ आप कोई फ्यूचर नज़र ही नहीं आता आपको। कई बार क्या होता है, दोनों अलग अलग spouse से होते हैं, बहुत करीबी रिश्ते में भी होते हैं, घर में भी बवाल हो चुका होता है, पुलिस केस तक हो जाता है, तो भी ये परमानेंट सेपरेशन हो सकता है। दोनों पार्टीज ने एक दूसरे के ऊपर पुलिस केस कर दिया, बदनामियां हो गई एक्सट्रीम लेवल तक, जो कि मैं कहती हूँ इस तरह से मत लेके जाइए। इवन ट्विन से ही बेबी कर लेते हैं, घर में भी पता चल जाता है, तो इधर आप spouse आपका कोई और है और बेबी किसी और का, तो ऐसे में प्रॉब्लम क्रिएट क्यों नहीं होगी? होगी ना। तो यहीं पर um, बहुत सारी बातें आ जाती हैं, बहुत बहुत सारी बातें उलझ जाती हैं। तो ये आप भी ऐसा सोच सकते हैं, आपकी मिरर सोल भी ऐसा सोच सकती है, तो ऐसे में परमानेंट सेपरेशन हो जाता है। टेंथ और आखिरी पॉइंट ये बताऊंगी कि फीलिंग डिप्रेस्ड अगर आप हो रहे हैं तो भी दिक्कत है। गिल्ट फील कर रहे हैं, रिग्रेट फील कर रहे हैं, क्योंकि बहुत कुछ बिगड़ चुका है, मेस कर दिया आपने अपनी लाइफ, अपने साथ वालों की लाइफ, अपने अगर बच्चे हैं तो बच्चों की लाइफ, सब कुछ पूरी तरह से मेस हो चुका है। पूरी तरह से लोगों ने आपको आइसोलेट कर दिया, बॉयकॉट कर दिया, नहीं भाई इससे नहीं मिलना, ये ठीक नहीं है। मतलब आप डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी में मेल या फीमेल हैं तो आपके घर वालों ने, आपके बाहर वालों ने, आपके दोस्तों ने, आपके ससुराल वालों ने, सबने आपको बोल दिया कि नहीं इसका कैरेक्टर ठीक नहीं है। इस वजह से आप पर ब्लेम लगाकर आपसे किसी भी तरह का कांटेक्ट, सोशल कांटेक्ट बंद कर दिया है। तो ऐसे में लोनलीनेस होना तो आता ही है, अंदर ही अंदर गिल्ट भी आता है, रेज भी होता है, ग्रजेस भी होते हैं। तो इतनी सारी भावनाएं अगर होती हैं और सब कुछ मैस हो गया है तो परमानेंट सेपरेशन मान के चलिए इसको। लेकिन फिर भी कोई आस है, कोई तो इच्छा बची हुई है जो जो बार बार मैग्नेटिक पुल के साथ साथ ये कहती है, कहीं ना कहीं पॉइंट आशा देती है, तो फिर आप कंसल्टेशन ज़रूर लीजिए। क्या पता क्या वाकई, क्योंकि डिवाइन मिरेकल भी तो ऐसे ही होता है, जब आप पूरी तरह से हर चीज़ को एक्सेप्ट करने लग जाते हैं तो यहाँ पर आपका परमानेंट सेपरेशन जो है फिर रीयूनियन में बदल सकता है।
परमानेंट सेपरेशन को अवॉइड करने के लिए फिर करना क्या चाहिए? वो सब करना चाहिए जो आपकी mind, body, soul and emotions के लिए बेटर हो। वो सब अच्छी तरह से आप जानते हैं और वो सब मेरी वीडियोस में है, तो वही सब कुछ फॉलो कीजिए ना, इतना मेस करने के बजाय। Do not lose hope. क्यों? क्योंकि आशा ही बंधी हुई होती है जिसकी वजह से आप काम कर सकते हैं। God is there for you. मैं भी आपके लिए प्रे करूँगी कि आपका इतनी गलत सिचुएशन ना हुई हो, पर uh, मेरे पर्सनल एक्सपीरियंसेस और जितने भी पर्सनल आती हैं ना इस तरह की क्लाइंट्स, तो उसमें इतनी सारी सिचुएशन आ चुकी है, तो मैंने सोचा है कि वीडियो इस पर भी बना दूँगी, क्या वाकई एक परमानेंट सेपरेशन हमेशा के लिए हो सकता है इस लाइफ टाइम में। तो अगर परमानेंट सेपरेशन हो चुका है फिर तो लाइफ नेक्स्ट लाइफ में मिलना होगा ज़रूर, वो तो फिर सारी सेम स्टेजेस फिर से आएंगी आपकी। और अगर कहीं भी थोड़ी सी चिंगारी बची है, थोड़ी सी आशा की चिंगारी बची हुई है, एक उम्मीद की रोशनी है, फिर तो रीयूनियन हो सकता है। उस चीज़ को आप सुधार भी सकते हैं। गलतियाँ होती हैं, सबसे होती हैं, लेकिन उसको सुधारा जा सकता है। तो आप कंसल्टेशन बुक करा सकते हैं जिसकी वजह से आप और मैं बात कर सकें, क्योंकि बहुत एक्सपीरियंस मुझे हो चुका है अपने आप से भी और आप सभी क्लाइंट्स के स्टोरीज़ को जान के भी, जिनको मैंने इतनी प्रॉपरली गाइडेंस दी है, उनकी लाइफ भी आगे चली है। बट ये बात है। Okay, thank you so much. आपका हमेशा के लिए रीयूनियन हो, यही मैं चाहती हूँ, और इस परमानेंट सेपरेशन से आप बच जाएं, इसी उम्मीद के साथ वीडियो को विराम देती हूँ। धन्यवाद।